परमीदा भीगम और बार नमबर नो की रहने वादा आठ नमबर में मेरी जमीन है कम तकरीबन 35 साल कर दया खरीद भी है ये लोग आ रहे है कुछ इसमें बिरंदर ठाकूर है कुछ इसमें क şunu दावा कर रहे हैं कि यह हमारी जमीन है यह हमारे हिस्से माई है, यह सब जगड़ा जो है तो यह ठरंट का है, ठरंट पहले से ही तराज से 35 साल पहले से ही ठरंट मुझे मिला था, और क्या कर देना परभात ने मुझे यह कबजा दिया था, परभात पटवारी ने, आज यह कैसे मालिक बनने हैं, मुझे अकेली मैं अलफ संक्या की सुमधाइक से तालुक रखती हूं, मेरे चार बेटे हैं, यहां पर कोई नहीं रहता, सिर्फ मैं अपने बच्छों के साथ तेमी रहती हूं, इन्होंने मुझे पर ऐसे मेरे पर्च उच्छी, चोरी करी मेरे माल की, वितवार का दिन देख कैं, और इन् पुलिस आ गई, पुलिस ने ही बुल्डोजर निकल वाया, तो अच्छा क्या काम किया, बोला कि अपने कागज लियाओ, और ठाने के अंदर आगा, मैं अपने कागज ले गई, ठाने के अंदर गई, और इन्होंने मेरी 1.5 लाग की मशीन थी, पिंजर मशीन, जो रुई भ बना बुनों के 1.5 लाग बैट देगी, बिजली का मीटर मेरे नाम पर लगा हुआ था, इन्होंने सब चीज को डेमज किया है, पूरी दादागेरी मेरे उपर चलाई है, पूरी इन्होंने तो ये सोचा के इनको खतम कर दे मैं हम, इनको निकाल दे में सुजानपुर से, य मेरे जानमाल की हिफाज़त होनी चाहिए, मेरे बच्चों की, मेरे केगना हर एक चीज की, और मेरे जमीन पर ये किन में से कोई भी बन्दा कदम नहीं रख है, और मेरे घरवाले किसी को भी कोई बात, कोई खत्रा होता है, तो मनोज, बिरंदर और देशराज ये जिम्मेद अगर बाले दिन, ममी मेरे पास आय हुए थी, तस मेंटी हुए ती नहीं ही आई हुए, तो किसी ने पून करके बताया कि आप की जमी में जहें जेसदी काउ चाहिए हैं, तो मैं और मेरे बहन पैदल ही आए और मेरे भ्हाई और मुर्मी स्कूटी से वहा पोचें, तो वहा पिंजर मसीन थी लगी हुई थी वो तोड़ दी सरकारी प्रोपर्टी मिटर लगा हुआ था उसको भी डैमेज कर दी जब हमने उनसे सवाज जवाब किये तो वो हमें सुला सुला करके संभोधित करने लगी बत्तम इजी की हमारे साथ मेरा भती जा के उसने देखा कि परिवा जब हम बहां पर पहुंचे तो उनोंने साथी सूचक सब्द जितने बोलने ह के वो बोले उनों धी यहां तक हमें यह भोला कि सुले यहां रह नी सकते हैं इनको निकालो बहार और Mnohr Thakwar ने यहां कि तोड़ो तोड़ो मैं यहां खड़ा हूं कोई कुछ नी कर सकता मेरे भतीजे को मनोर ठाकर और देश राज मारने के लिए चड़ गए मैंने बीच में आके खड़े उकर उसको साइड किया कि वही तू बिटा साइड हो जा फिर उन्होंने जैसे जैसी भी चलाने को सीपी मैं जैसी पी क्या हगे खड़ी हो गई के चलाओ कैसे चलाओ गया और हम सर्ग्सर मनोर ठाकूर से यही सवार करना चाहते हैं कि उनका कोई लेना देना नहीं था उनकी जगा नहीं थी उनका कोई ताल legally नहीं था तो उनको हमारे जगाँ पर आाकर एकनई बढ़तमीजी करके तोड़ несुड कराने का सुजानपूर के शरीमती फैमीदा बेगम जो अमर्राज एक महिला है इनकी तरफ से थाना में शिकायत आये थी कुछ थानिय लोग जो है वहां पर उनका जो एक शेट था जिनका उसमें किनकी रूभी पिजने की मिशीन लगी थी तो उसमें जेसी वी के बादिम से उसको कुलिस के इस उसकाम को रोका फैरे इफेडर्स की अब ही तक उसमें जहां चल रही है और जो इस वार्दात में जो इस्तामाल की गई जैसी वी थी उसको कब् olmuş में लिया गया है बाकी अभी जो इसमें तबतीश जा़ीका है फैमी दा बेगम यहां मुझसे मिलने भी आये थ साथ पुलिस की कारवाई से वो संतुष्ट है और उनने यह जहूर कहा कि भई आएंदा यह हमारा जो प्रॉपर्टी है उसको तोट फॉर नहीं करेंगे इसके लिए उनको आश्रासन भी दिया गए और हम एंशोर भी करेंगे कि भई कोई इस तरके का कोई गैर करूने काम उन जादा शेयर करें इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्ट्रग्राम पेज हिमाचल.केस्री